Welcome to study 24 Udaipur. आज की क्लास का हमारा टॉपिक है Law of Demand. पिछली क्लास में हमने डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड, किसी कमोडिटी की डिमांड को कौन-कौन से फैक्टर्स डिटरमिन करते हैं जिनको हम डिटर्मिनेंट्स कहते हैं, उनके बारे में हमने डिस्कस किया था। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है law of demand. Law of demand क्या है, इसका स्टेटमेंट क्या है और इसको हम किस तरीके से शेड्यूल बना के, एक टेबल बना के एक्सप्लेन कर सकते हैं और साथ ही साथ डिमांड कर्व का यूज करके इसको हम किस तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं, इसे आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे। देखिए, अभी तक हमने जैसे थ्योरी ऑफ डिमांड में जो डिमांड शेड्यूल और डिमांड कर्व के बारे में डिस्कस किया था, जिसमें हमने देखा था कि किसी कमोडिटी की जब प्राइस बढ़ती है तो प्राइस बढ़ने के साथ साथ में उसकी जो डिमांड है वो क्या हो रही थी, कम हो रही थी। अब देखिए, Law of Demand जो है वो भी क्या बताता है कि जब किसी कमोडिटी की प्राइस इंक्रीज होती है तो प्राइस इंक्रीज होने पर उसकी जो डिमांड है वो डिक्रीज हो जाएगी, कम हो जाएगी। और जब प्राइस जो है वो डिक्रीज होती है, अगर कम होती है तो उसकी जो डिमांड है वो क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो यहाँ पर अगर हम देखें, ये जो दो वेरिएबल हैं प्राइस और डिमांड, इनमें कैसा रिलेशन है, इनवर्स रिलेशनशिप है, नेगेटिव रिलेशनशिप है। तो जो Law of Demand है वो प्राइस और डिमांड के बीच में, प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड के बीच में जो इनवर्स रिलेशनशिप होती है उसको एक्सप्लेन करता है, उसको ये शो करता है। सबसे पहले देखिए इसका जो स्टेटमेंट है वो क्या है वो हम देख लेते हैं कि जो Law of Demand है वो क्या बताता है। The law of demand states that other things remaining constant, कि जो अदर थिंग्स हैं, जो अदर फैक्टर्स हैं जो डिमांड को डिटरमिन करते हैं, अदर फैक्टर कौन से हैं वो मैं आपको भी बताऊंगा। स्टेटमेंट क्या है, the law of demand state that other things remaining constant quantity demanded of a commodity increase. किसी कमोडिटी की जो क्वांटिटी डिमांड की जा रही है वो इंक्रीज होगी विथ फॉल इन प्राइस, जब उसकी जो प्राइस है वो क्या हो जाए, कम हो जाए। प्राइस कम होने पर उसकी डिमांड क्या होगी, बढ़ेगी। एंड डिमिनिशेज when, demand जो है वो कम हो जाती हैं और कम कब हो जाती हैं, when price increases, जब उसकी प्राइस क्या होती है, इंक्रीज होती हैं। तो जो Law of Demand है वो क्या एक्सप्लेन करता है, प्राइस और डिमांड के बीच में इनवर्स रिलेशनशिप को। जब किसी कमोडिटी की प्राइस कम हो जाती है तो उसकी डिमांड क्या होगी, इंक्रीज हो जाएगी, और जब प्राइस इंक्रीज होती है तो उसकी जो डिमांड है, उस कमोडिटी की डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये जो इनवर्स रिलेशनशिप है प्राइस और डिमांड के बीच में, इसी को क्या कहा जाता है, Law of Demand. अब देखिए यहाँ पर हमने एक बात देखी थी, जब हमने इसका स्टेटमेंट देखा था उसमें क्या आया था, अदर थिंग्स रिमेनिंग कांस्टेंट। तो देखिए ये अदर थिंग्स रिमेनिंग कांस्टेंट का मीनिंग समझने के लिए आपको थोड़ा रिकैप, हमने जो डिटर्मिनेंट्स पढ़े थे वो आपको एक बार देखने पड़ेंगे, ठीक है। जो हमने डिटर्मिनेंट्स पढ़े हैं अगर आपने उनको लर्न कर रखा है, आपको अगर अच्छे से याद है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं आपको और एक बार बताता हूँ, यहाँ पे अदर थिंग्स रिमेनिंग का मतलब क्या हो गया, जो हमने अदर फैक्टर्स पढ़े थे, जैसे अदर फैक्टर्स में आपने पढ़ा था price of related goods, income of the consumer जिसको हमने वाई लिखा था, फिर उसके बाद में टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस जिसके लिए हमने टी का यूज़ किया था, उसके बाद में एक्सपेक्टेशंस ली थी हमने, फिर हमने पॉपुलेशन साइज के बारे में देखा था जिसको हमने एन लिखा था, और उसके बाद में डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम जिसके लिए हमने वाई डी लिखा था। तो ये सारे जो फैक्टर्स हैं, ठीक है। इसके अलावा देखो एक और सबसे पहला हमने पढ़ा था वो था price of commodity P X. तो यहाँ पे अदर फैक्टर का मतलब क्या हो गया, उस कमोडिटी की प्राइस के अलावा जो अदर फैक्टर्स हैं, तो ये सारे एक तरह से क्या हैं, अदर फैक्टर्स हैं। कौन कौन से, price of related goods, consumer की जो इनकम है, income of the consumer, taste and preferences, expectations हैं, फिर पॉपुलेशन साइज हैं और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। ये सारे जो अदर फैक्टर हैं अगर इनमें किसी तरीके का कोई चेंजेस नहीं हो, ये सारे क्या होने चाहिए, कांस्टेंट। अगर इन सभी की वैल्यू कांस्टेंट रहेगी तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, किसी कमोडिटी जैसे एग्जांपल के लिए एक्स है, उसकी अगर प्राइस बढ़ेगी तो प्राइस बढ़ने पर कंज्यूमर उसकी जो डिमांड है वो कम कर देगा, और प्राइस अगर कम हो जाएगी तो कंज्यूमर जो है वो क्या करेंगे, उनकी डिमांड बढ़ा देंगे। इसी को इकोनॉमिक्स में क्या कहा जाता है, Law of demand. तो आपको समझ में आ गया होगा कि जो Law of demand है वो क्या शो करता है, inverse relationship between quantity demanded and price of the commodity. किसी कमोडिटी की प्राइस और उसकी जो क्वांटिटी डिमांडेड है उनके बीच में इनवर्स रिलेशनशिप है, नेगेटिव रिलेशनशिप है। और इनवर्स का मतलब क्या हो गया, दो वेरिएबल, यहाँ पे कौन कौन से हैं, एक तो है प्राइस, एक की वैल्यू क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, और दूसरे की जो वैल्यू है वो क्या हो रही है, कम हो रही है। इसी को हम इनवर्स रिलेशनशिप कहते हैं, जो कौन शो करता है, Law of demand. तो Law of demand का मीनिंग आपको समझ में आ गया होगा। तो देखिए इसके एजम्पशंस कौन कौन सी है वो हम देख लेते हैं। हमने कहा था जो इसके डिटर्मिनेंट्स हैं, तो देखिए डिटर्मिनेंट्स हमने जो पढ़े थे वो भी मैं आपको बताता हूँ कौन कौन से डिटर्मिनेंट्स है। प्राइस ऑफ द कमोडिटी, ठीक है, जिसके लिए हमने लिखा था पी एक्स।
फिर उसके बाद में price of related goods P R, फिर उसके बाद में इनकम ऑफ द कंज्यूमर जिसके लिए हम लिखते हैं वाई, फिर टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस जिसको हमने टी से लिखा है, फिर हमारा है एक्सपेक्टेशंस ई, फिर पॉपुलेशन साइज जिसके हमने लिख दिया एन, और फिर distribution of income Y D. तो ये सारे जो अदर फैक्टर है, मतलब फर्स्ट पॉइंट हमारा प्राइस ऑफ कमोडिटी, इसके अलावा जो ये सारे अदर फैक्टर्स हैं पॉइंट नंबर टू से लेकर सेवन तक, ये सारे क्या है हमारे अदर फैक्टर्स हैं। और ये अदर फैक्टर जो हैं इनमें किसी तरीके से किसी तरीके का कोई अगर चेंज नहीं होगा तो किसी कमोडिटी की प्राइस अगर बढ़ेगी तो उसकी जो डिमांड है, क्वांटिटी डिमांडेड, वो कम हो जाएगी, और प्राइस अगर कम होगी तो उसकी जो डिमांड है वो बढ़ जाएगी। तो ये प्राइस और डिमांड का जो इनवर्स रिलेशनशिप है उसको शो करता है हमारा Law of demand. तो देखिए हमारे इसकी जो अजम्पशन है वो कौन कौन सी है। There is no change in income of the consumer. Consumer की जो इनकम है उसमें किसी तरीके से कोई चेंजेस नहीं होना चाहिए। सेकंड अजम्पशंस क्या है, there is no change in taste and preferences of the consumer. Consumer के जो टेस्ट हैं, प्रेफरेंसेस हैं, वो जो पसंद करता है उसकी पसंद की जो चीज़ें हैं उनमें किसी तरीके से कोई चेंजेस नहीं होना चाहिए। मतलब उसकी जो पसंद है, जो फैशन है, उसमें बदलाव नहीं आना चाहिए। अगर बदलाव आ जाएगा तो हमारा जो Law of demand है वो एप्लीकेबल नहीं होगा। मतलब प्राइस बढ़ने पर डिमांड जरूरी नहीं है कि कम हो जाए। तो इसके लिए क्या जरूरी है, ये सारे जो फैक्टर्स है वो क्या होना चाहिए, कांस्टेंट। फिर उसके बाद में नेक्स्ट क्या है, there is no change in price of the related goods. जो रिलेटेड गुड्स हैं सब्सटीट्यूट हो सकती हैं, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स हो सकती हैं, उनकी प्राइस में किसी तरीके का कोई चेंजेस नहीं होना चाहिए। सब्सटीट्यूट और कॉम्प्लीमेंट्री गुड की प्राइस में अगर किसी तरीके का कोई चेंजेस नहीं होगा तो प्राइस बढ़ने पर डिमांड कम हो जाएगी, और प्राइस अगर कम होगी तो डिमांड क्या होगी, इंक्रीज हो जाएगी। और फिर नेक्स्ट क्या है, there is no change in expectations. किसी कमोडिटी की जो प्राइस है उसके बारे में नियर फ्यूचर में आने वाले टाइम में क्या हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उसकी प्राइस बढ़ सकती है या कम हो सकती है। अगर ऐसे कोई एक्सपेक्टेशंस हैं, उनमें किसी तरीके का कोई चेंजेस हो रहा है, तब हमारा जो Law of demand है वो एप्लीकेबल नहीं होगा। तो प्राइस और डिमांड के बीच में जो inverse relationship law of demand बताता है उसके एप्लीकेबल के लिए क्या जरूरी है, ये हमारी सारी एजम्पशंस, मतलब इनमें किसी तरीके से कोई चेंजेस नहीं होना चाहिए। ये सारे जो फैक्टर्स हैं इनकी जो वैल्यू है वो एक तरह से क्या होनी चाहिए, कांस्टेंट। ठीक है, इसीलिए हमने क्या लिख दिया यहाँ पे, there is no change in, जैसा कि हमारा स्टेटमेंट था।
अब देखिए Law of demand जो है उसको एक्सप्लेन करने के लिए आप एक कोई नंबर एज्यूम करके आप टेबल बना सकते हो, जिसमें देखिए Law of demand में हमने क्या देखा है, दो वेरिएबल है, एक तो कौन सा है प्राइस है और दूसरा कौन सा है डिमांड है, या हमने इधर लिख दिया क्वांटिटी डिमांडेड। तो देखिए आप यहाँ पे कुछ भी नंबर एज्यूम करके एक्सप्लेन कर सकते हैं। जैसे आप एज्यूम कर रहे हो कि किसी कमोडिटी की जो प्राइस है अगर टेन रुपीज़ है, उस समय उसकी जो क्वांटिटी डिमांडेड है वो कितनी है, हंड्रेड यूनिट है। आपके मन में जो नंबर आ रहा है, जितनी क्वांटिटी आप एक्सप्लेन करने के लिए लेना चाहें ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एज्यूम कर लिया है कि किसी प्रोडक्ट की प्राइस कितनी है, टेन रुपीज़ है, उस समय उसकी जो डिमांड है कितनी क्वांटिटी डिमांड की जा रही है, हंड्रेड यूनिट। अब प्राइस बढ़ जाए या प्राइस कम हो जाए, इनमें से आपकी जो इच्छा हो दोनों में से कुछ भी आप समझा सकते हो। जैसे माना कि आप एक्सप्लेन करना चाहते हो कि प्राइस बढ़कर अगर ट्वेंटी रुपीज़ हो जाए तो उस कमोडिटी की प्राइस बढ़ गई है, तो प्राइस बढ़ने पर क्या होना चाहिए, हमारा जो Law of demand है वो क्या बोलता है, प्राइस बढ़ने पर डिमांड कम हो जाएगी। तो डिमांड जैसे कम होकर यहाँ पे आपने हंड्रेड से कम कुछ भी यूनिट आप ले सकते हो, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, ninety nine तक आप कुछ भी वैल्यू ले सकते हो जो आपके मन में आता है। तो यहाँ पर जैसे आपने लिख दिया है फिफ्टी। जब किसी कमोडिटी की प्राइस कितनी है, टेन रुपीज है, उस समय कंज्यूमर कितनी डिमांड करता है, हंड्रेड यूनिट। और प्राइस बढ़कर जैसे ट्वेंटी रुपीज हो गई हैं तो जो डिमांड है वो क्या हो गई है, फिफ्टी यूनिट हो गई है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, प्राइस तो बढ़ रही है और साथ साथ में डिमांड क्या हो रही है, कम हो रही है। यही तो हमारा Law of demand है कि प्राइस और डिमांड में इनवर्स रिलेशनशिप होती है। प्राइस बढ़ गई है, टेन से ट्वेंटी रुपीज हो गई है, तो डिमांड जो है वो हंड्रेड से फिफ्टी यूनिट हो गई है, कम हो गई है। या अगर आप चाहें तो इसको दूसरी तरीके से आपने लिख दिया इधर प्राइस, इधर लिख दिया आपने डिमांड। प्राइस टेन रुपीज़ है, उसमें डिमांड कितनी है, हंड्रेड यूनिट है। प्राइस कम होकर जैसे टू रुपीज़ हो गई हैं तो डिमांड बढ़कर जैसे हंड्रेड से ज़्यादा आपने कुछ भी लिख दिया जैसे कि फाइव हंड्रेड हो गई है। तो ये भी हमारा क्या है, Law of demand ही है। यहाँ पे देखिए प्राइस क्या हो गई, टेन से टू हो गई है, कम हो गई है। तो प्राइस कम होने के साथ साथ में क्या हो रहा है, प्राइस अगर कम हो गई है तो डिमांड क्या होगी, हंड्रेड से बढ़ के फाइव हंड्रेड हो गई है। तो इनवर्स रिलेशनशिप है, यही हमारा Law of demand बताता है। क्लियर हो गया होगा। अब देखिए इसी चीज को हम चाहें तो डायग्राम से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। डायग्राम में आपने जो वैल्यू ली है उन्हीं वैल्यू को जो आपने शेड्यूल बनाई थी अभी, उन्हीं वैल्यू को लेके आप बना सकते हो। और अगर आप डायरेक्ट बनाना चाहो तो डायरेक्ट बना के भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। ये जो हमारा ओ वाई एक्सिस है, इधर हमने ली है प्राइस।
और ओ एक्स एक्सिस हैं, इधर आपने ली है डिमांड ली है, और कर्व आपने जैसे डिमांड कर ये बना दिया, बस डाउनवर्ड स्लोप का बना सकते हो आप, कुछ भी बनाओ, चाहे स्ट्रेट लाइन बनाओ चाहे आप इस कर्व के रूप में बना दो। सबसे पहले आपने यहाँ पे पॉइंट ले लिया कि किसी कमोडिटी की जो प्राइस है वो कितनी है, ओ पी, उसमें डिमांड कितनी है, ओ से लेकर क्यू तक है। और जब उस प्रोडक्ट की प्राइस कम होकर पी वन हो गई है तो प्राइस कम होने से देखिए डिमांड जो है वो बढ़ के कितनी हो गई है, क्यू से क्यू वन। प्राइस कम हुई है यहाँ पे और डिमांड क्या हो गई है, बढ़ गई है। तो प्राइस कम होने पर डिमांड बढ़ती है, यही हमारा Law of demand है। ठीक है, इनवर्स रिलेशनशिप है। अगर आप यहाँ पे प्राइस को इंक्रीज लेके समझाना चाहें तब भी समझा सकते हो। इनिशियल प्राइस कितनी एज्यूम कर लो, माना कि ओ पी वन है और उसमें डिमांड कितनी है, ओ क्यू वन है। प्राइस अगर इंक्रीज होकर P1 से P हो जाती हैं तो डिमांड Q1 से कम होकर Q हो जाती हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, प्राइस बढ़ने पर डिमांड कम हो रही है। दोनों तरीके से आप एक्सप्लेन कर सकते हो। तो हमने जो ये डायग्राम बना रखा है इसमें हमने क्या एक्सप्लेन कर रखा है, इनिशियल प्राइस कितनी है, ओ पी इतनी है, और उसमें इनिशियल डिमांड जो वो कितनी है, ओ से लेकर क्यू है। और जब प्राइस कम हो जाती है, P से P1 हो जाती है, तो डिमांड जो है बढ़ के Q से Q1 हो जाती है। तो प्राइस कम होने से डिमांड बढ़ रही है, यही हमारा Law of demand है। और अगर आपने यहाँ पे कुछ नंबर लेके अगर टेबल बनाते तो भी बना सकते हो। ठीक है, जैसा कि आप एज्यूम कर लो कि जब किसी प्रोडक्ट की प्राइस वन रुपीज़ है, टू रुपीज़ है, ठीक है, तो उस समय डिमांड आप ले लो कुछ भी, जैसे हमने लिख दिया यहाँ पे फिफ्टी लिख दिया, यहाँ पे लिख दिया हमने हंड्रेड, कि जब किसी प्रोडक्ट की प्राइस कितनी है, प्रोडक्ट की प्राइस है वन रुपीज़, उस समय जो डिमांड है वो कितनी है, हंड्रेड है, और प्राइस इंक्रीज होकर टू हो गए हैं तो जो डिमांड है वो कितनी हो गई है, फिफ्टी हो गई है। अब इसको लेके आप डायग्राम बना दीजिए, प्राइस वन रुपीज़ उसमें डिमांड कितनी है, हंड्रेड यूनिट, तो प्राइस वन रुपीज़ ये हंड्रेड आपके यहाँ पे पॉइंट लगा दिया। फिर प्राइस बढ़ के टू रुपीज़ हो गई हैं तो डिमांड कितनी हो गई है, फिफ्टी, तो ये आपने यहाँ पे पॉइंट लगा दिया और इन दोनों पॉइंट को आपने क्या किया, मिला दिया, तो ये क्या बन गया आपका डिमांड कर्व। इसके लिए नाम लिख दिया आपने डी डी। तो ये जो डिमांड कर्व वो क्या बता रहा है, आप इसको दोनों तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हो। जब प्राइस वन रुपीज है उसमें डिमांड कितनी है, हंड्रेड यूनिट, और प्राइस बढ़कर टू रुपीज हो गई तो डिमांड कम होकर हंड्रेड से कितनी हो गई है, फिफ्टी हो गई है। प्राइस बढ़ने पर डिमांड कम हो रही है, ये हमारा Law of demand है। या आप ये बता दो कि जब प्राइस टू रुपीज है उसमें डिमांड कितनी है, फिफ्टी यूनिट्स है, और प्राइस कम होकर वन रुपीज हो जाती है तो डिमांड बढ़कर फिफ्टी से कितनी हो गई है, हंड्रेड हो गई है। तो प्राइस कम होने पर डिमांड क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। ये हमारा है Law of demand. ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा, नहीं तो आप इसको एक बार और देखिए, अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए Law of demand का जो अगला पार्ट है जिसमें हम देखेंगे कि प्राइस कम होने पर डिमांड क्यों बढ़ती है, why more of a good is purchase when its price falls. जब उसकी प्राइस कम हो जाती है तो कंज्यूमर उसकी डिमांड ज़्यादा करता है, या उसकी वजह से हमारा जो डिमांड कर्व उसका स्लोप कैसा बना, ये डाउनवर्ड स्लोप का बना है, ऊपर से नीचे गिरता हुआ लेफ्ट टू राइट बना है। ऐसा क्यों होता है, उसके क्या रीजन है और फिर उसके कौन कौन से एक्सेप्शन है, मतलब जहां पे हमारा Law of demand एप्लीकेबल नहीं होता है, उसके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। Thank you.